Hello guys, recipes of Komal में आपका स्वागत है। मैं आज बनाने जा रही हूँ बाजार जैसी मोमो की चटनी, बिल्कुल घर पर और बहुत ही कम चीज़ों से आप तैयार कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक बार रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक बार ज़रूर लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। मेरे वीडियो के नीचे दिए गए Subscribe बटन को क्लिक करके मेरे चैनल को ज़रूर Subscribe कर लें और bell icon को भी दबा लें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और इसी तरीके की वीडियो मैं लेके आती रहूँ। तो एक Subscribe करना तो भूलिएगा नहीं। चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं।
मोमो की चटनी बनाने के लिए हम ले रहे हैं एक गिलास के करीब पानी, जिसको मैंने अच्छे से कटोरे में डाल के गर्म होने के लिए रख दिया था। और सात से आठ मैं ले रही हूँ सूखी लाल मिर्च। और ये देख सकते हैं चार मैंने मीडियम साइज़ के टमाटर को अच्छे से कट कर लिया है। अब इसे भी हम लोग पानी में डाल देते हैं, ये देखिए। और इसको थोड़ी देर के लिए उबलने देंगे इसी तरीके से। देखिए उबाल आने लगा है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें और प्लीज़ एक ज़रूर Subscribe कर दे ताकि मैं इसी तरीके की वीडियो लेके आती रहूँ। ये हमारा टमाटर बिल्कुल पक चुका है। चलिए इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए मैं एक प्लेट में निकाल लिया है। अब इसका हमें ऊपर का स्किन निकाल लेना है इसी तरीके से। देखिए मैं जिस तरीके से निकाल रही हूँ आप भी निकाल लें। अगर जो हल्का टमाटर गर्म हो तो इसे ठंडा होने दें, उसके बाद इसे निकालें। और चटनी बनाते समय भी ध्यान रखें कि टमाटर को हल्का ठंडा कर ले, उसके बाद ही इसे मिक्सर ग्राइंडर में पीसें आप। ये देखिए मैंने इसी तरीके से सारे टमाटर के स्किन ऊपर के निकाल लिए हैं। तो चलिए इसे अब हम लोग पेस्ट बना लेते हैं। देख सकते हैं आप। अब हम लोग एक जार में डाल देंगे अपने उबले हुए टमाटर और सूखी हुई लाल मिर्च। इन सबको अच्छे से डाल के हमें इसका पेस्ट बना लेना है। देखिए मैं आपको पेस्ट बनाकर दिखा दे रही हूँ। इसी तरीके से पेस्ट बना ले। ये देखिए कितने अच्छे से तैयार हो गया ना हमारा पेस्ट। तो चलिए एक कढ़ाई ले लिया है हमने, इसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीब रिफाइन ऑयल और इसमें डाल देंगे छः से सात लहसुन की कलियाँ, जिसको मैंने अच्छे बारीक तरीके से काट लिया है। और इसको हल्का सा भून लेंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, आप ज़रूर ऐड करें। और इसमें डाल देंगे अपना पेस्ट बनाया हुआ टमाटर और सूखी हुई लाल मिर्च का पेस्ट। इन सबको अच्छे से मिला लेना है हमें। इसी तरीके से देखिए मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ, मेरे जार में लगा हुआ था इसीलिए मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर ली हूँ। और इन सबको अच्छे से मिला लेना है। और इसमें डाल देंगे हम लोग एक चम्मच के करीब काश्मीरी लाल मिर्च, इससे बहुत अच्छा कलर आता है।
ये देखिए, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं अगर जो आपकी टमाटर बिल्कुल लाल हो तो। मेरी थोड़ी कम लाल थी, इसलिए मैं कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल की हूँ। और देखिए, एक चम्मच मैं डाल दी हूँ डार्क सोया सॉस, इससे भी बहुत अच्छा कलर आ जाता है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है ना। और इसमें डाल देंगे एक चम्मच विनीगर और अच्छे से अब मिला लेना है इन सबको अच्छे से। ये देखिए, इसी तरीके से मिला लें और प्लीज़ एक Subscribe ज़रूर कर दें। और इसमें डाल देते हैं हम लोग स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच के करीब चीनी और इन सबको अच्छे से मिला लेते हैं। ये देखिए, बस ये दो मिनट में रेडी हो जाती है। बहुत आसानी से आप घर पे तैयार कर सकते हैं मोमो की चटनी। ये देखिए, हमारी मोमो की चटनी बन के रेडी हो गई है। आप इसके मोमो के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही यूनिक तरीका है। ये देख सकते हैं, बिल्कुल रेडी हो गई ना, झटपट में ये तैयार हो जाती है और बहुत ही कम चीज़ों से आप तैयार कर सकते हैं इसे घर पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।